Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे FCI AG second manager और FCI assistant grade 3 technical exam के बारे में। इनमें क्या सिमिलरिटीज़ हैं और इसमें क्या डिफरेंसेस हैं और दोनों एग्ज़ाम में क्या क्या आपको जो है जॉब प्रोफाइल होता है, सैलरी क्या मिलती है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए होगी और इसमें आपका सिलेक्शन कैसे होगा और क्या इसमें आपकी सैलरी रहेगी, जानेंगे इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों, पहले बात कर लेते हैं एफसीआई का जो एग्ज़ाम हो रहा है 2022 में, इसमें वैकेंसीज़ के बारे में। जो दोनों पोस्टें हैं आपकी, FCI Manager की पोस्ट और FCI AG-3 की पोस्ट, इनमें कितनी कितनी वैकेंसीज आई हुई है जान लेते हैं इसके बारे में। तो जो आपका पहला है FCI AG-2 Manager की पोस्ट टेक्निकल के लिए, इसमें आपकी जो है नॉर्थ जोन में टोटल आपकी 9 वैकेंसीज हैं, साउथ जोन में आपकी 4 वैकेंसीज हैं और वेस्ट जोन में आपकी 6 वैकेंसीज हैं, ईस्ट जोन में आपकी जो है टोटल 7 वैकेंसीज हैं, नॉर्थ ईस्ट में आपकी कुल जो है 2 वैकेंसीज हैं। तो ये आपकी जो है टोटल वैकेंसीज हैं FCI Manager में। और अगर दोस्तों बात की जाए FCI Assistant Grade 3 के बारे में, जो आपकी टेक्निकल वाली पोस्ट है उसमें, तो इसमें नॉर्थ जोन में आपकी टोटल 611 वैकेंसीज हैं, साउथ में आपकी जो है 257 वैकेंसीज हैं और आपका ईस्ट में 194 वैकेंसीज हैं, वेस्ट में आपकी 296 वैकेंसीज हैं और आपका नॉर्थ ईस्ट में आपकी जो है टोटल 48 वैकेंसीज हैं। तो ये आपकी वैकेंसीज आई हुई हैं एफसीआई की जो वैकेंसीज आई हुई हैं इस बार, उसके बारे में ये थी इन्फॉर्मेशन। चलिए बात कर लेते हैं कि जो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो क्या चाहिए होगी इन दोनों के लिए। तो जो आपकी पहली पोस्ट दोस्तों है FCI Manager Technical की पोस्ट, इसके लिए अगर आपके पास जो है bachelor in science in agriculture, अगर आपके पास बीएससी एग्रीकल्चर की डिग्री है या अगर आपके पास बीई या बीटेक की डिग्री है फूड साइंस में या फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, फूड टेक्नोलॉजी में, फूड प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी में, फूड प्रोसेसिंग इंजीनियरिंग में, food process food preservation technology में, बी या बीटेक अगर आपके पास डिग्री है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, या अगर आपके पास जो है डिग्री है बी या बीटेक की बायोटेक्नोलॉजी में, इंडस्ट्रियल बायोटेक्नोलॉजी में, बायोकेमिकल इंजीनियरिंग में और एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी में, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। यानी कि आपका मोटा मोटा जो आपका बीएससी एग्रीकल्चर वाले हैं, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले हैं, बीटेक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वाले हैं और बीटेक बायोटेक्नोलॉजी वाले इसके लिए एलिजिबल रहेंगे।
और अगर बात दोस्तों बात की जाए F C I A G third के बारे में, टेक्निकल जो पोस्ट आई हुई है आपकी, इसमें आपका बीएससी एग्रीकल्चर वाले और बीएससी बायोटेक्नोलॉजी वाले, बायोकेमिस्ट्री वाले, माइक्रोबायोलॉजी वाले, बॉटनी वाले, जूलॉजी वाले, फूड साइंस वाले या बीटेक या बीई डिग्री वाले जो कि आपके फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में है, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में है, बायोटेक्नोलॉजी में है और फूड साइंस में है, तो आप इसके लिए एलिजिबल रहोगे। ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों हो गई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास बीएससी एग्रीकल्चर है तो आप दोनों के लिए अप्लाई कर पाओगे, या अगर आपके पास जो है बीटेक या बीई की डिग्री है फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग में, तो भी आप दोनों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और जो आपका F C I A G three technical की पोस्ट है, इसके लिए इसमें अंतर क्या है दोनों में, Manager में और टेक्निकल में। टेक्निकल में दोस्तों आपका जो है, जो बीएससी जूलॉजी बॉटनी वाले हैं, माइक्रोबायोलॉजी वाले, बायोकेमिस्ट्री वाले, ये लोग भी एलिजिबल हैं। तो ये जो है बेसिक डिफरेंस है दोनों में। आपके पास जो क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में कि दोनों में एज लिमिट क्या रहेगी। तो आपकी जो पहली पोस्ट है Manager के लिए F C I A G second की पोस्ट, Manager की पोस्ट, इसमें आपका जो है अपर एज लिमिट रहेगी 28 ईयर की, और ए जी थर्ड में आपकी जो है 27 ईयर रहेगी मैक्सिमम एज लिमिट। कैटेगरी वालों को एज में छूट मिलेगी, उसके बारे में इंफॉर्मेशन आप इसकी ऑफिशियल पीडीएफ में पढ़ सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं सैलरी के बारे में। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको सैलरी कितनी मिलेगी। जो आपकी Manager की पोस्ट है टेक्निकल की, दोस्तों इसमें आपका पे स्केल चालीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार रुपये पर मंथ रहता है। काफ़ी अच्छी सैलरी आपको इसमें मिलती है। और जो आपका ए जी थर्ड होता है टेक्निकल की पोस्ट, इसमें आपको जो है अट्ठाईस हज़ार दो सौ से उन्नासी हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ मिलता है। ए जी थर्ड जो आपका होता है, इससे जो आपका Manager की पोस्ट होती है काफ़ी सीनियर होता है, ये आपका काफ़ी सीनियर एम्प्लॉय होता है एफसीआई का। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं जॉब प्रोफाइल के बारे में। तो जो आपका F C I A G second manager की पोस्ट आई हुई है टेक्निकल पोस्ट के लिए, अगर आपका जॉब इसमें लग जाता है तो आपको जो है जो रिपोर्ट्स होती हैं उनको बनाना पड़ेगा, उनको सबमिट करना पड़ेगा। इसके अलावा जो आपके सीनियर्स हैं उनकी आप हेल्प करेंगे, उनके साथ आप जो है कोऑपरेट करेंगे, उनकी हेल्प करेंगे। और जो आपका F C I A G three technical की पोस्ट है दोस्तों, इसमें आपको क्या करना पड़ता है, इसमें आपको सीड टेस्टिंग हो गया, इसमें आपका आयोडीन टेस्ट हो गया, गोडाउन विजिट हो गया आपका, और इसके अलावा आपका जो है प्रोक्योरमेंट्स ऑफ फूड ग्रेन्स, ये सब करना होता है आपको। इसके अलावा जो आपके सीनियर्स होते हैं उनकी आप हेल्प करते हैं, और जो गोडाउन में एक्टिविटीज़ होती हैं उनको आप देखभाल करते हैं उनकी। तो ये आपका जो है वर्क प्रोफाइल होता है Manager और टेक्निकल पोस्ट के लिए।
चलिए बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। जो आपका FCI Manager की पोस्ट है टेक्निकल वाली, इसमें आपका सिलेक्शन दोस्तों जो है ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट से होता है, जिसमें आपका फेज वन और फेज टू के एग्ज़ाम होते हैं। फेज वन में आपका एक पेपर होता है, फेज टू में कुल आपके दो पेपर होते हैं, और फिर आपका जो है इसमें इंटरव्यू होता है Manager की पोस्ट पे, और फिर आपका इसमें जो है ट्रेनिंग होती है आपकी। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है फिर आपकी ट्रेनिंग होगी और आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। तो ये आपका जो है FCI Manager का सिलेक्शन प्रोसेस हो गया। चलिए बात कर लेते हैं FCI Assistant Grade 3 Technical के सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसमें आपका जो है फेज वन का एग्जाम होगा, जिसमें आपका टोटल एक पेपर होगा, और फिर आपका फेज टू होगा जिसमें आपके टोटल दो पेपर होंगे। फिर आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा। इसके बेसिस पे आपका फाइनल सिलेक्शन होगा इसमें। दोस्तों जो आपका टेक्निकल की पोस्ट है AG-3 वाली, इसमें आपका इंटरव्यू नहीं होता है, इसमें आपका जो इंटरव्यू है वो नहीं रहेगा, तो ये आपको ध्यान देना है। और जो आपका दोनों वैकेंसीज हैं, दोनों में आपका जो स्टेज वन होता है दोस्तों, ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है, इसका आपके सिलेक्शन से कोई मतलब नहीं है, इसका आपके मेरिट से कोई मतलब नहीं है। जो आपका फेज सेकंड का एग्जाम होता है उसके बेसिस पे आपकी बनती है मेरिट, और फिर आपका जो है सिलेक्शन होता है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं प्रमोशन के बारे में। इस प्रमोशन के चार्ट से मैं आपको समझा पाऊंगा कि जो दोनों वैकेंसीज आई हुई हैं इनमें क्या डिफरेंस है और कितना सीनियर होता है आपका FCI AG 3 से AG 2। जो आपका दोस्तों FCI AG 3 होता है, असिस्टेंट ग्रेड थर्ड, ये आपका लोएस्ट एम्प्लॉय होता है FCI का, सबसे नीचे आपका यही आता है। फिर आपका आता है FCI AG second, AG first, फिर आपका आता है Manager। तो जो Manager है इसकी वैकेंसीज आई हुई हैं दोस्तों, और इसकी वैकेंसीज आई हुई हैं। अगर आप प्रमोशन से जाएंगे तो आपका प्रमोशन इस टाइप से होगा, पहले आप सेकंड बनेंगे, फिर फर्स्ट बनेंगे, फिर आप बनेंगे Manager। और आप एग्जाम से जाएंगे तो आप डायरेक्टली जो है बन सकते हैं Manager, एग्जाम को क्वालिफाई करके आप बन सकते हैं Manager। फिर आपका आता है असिस्टेंट जनरल Manager, जिसको बोलते हैं AGM, FCI AGM। और सबसे ऊपर आपका दोस्तों होता है डिप्टी जनरल Manager। तो दोस्तों ये आपका जो है प्रमोशन का जो क्राइटेरिया होता है FCI में, उसके बारे में इंफॉर्मेशन है।
और दोस्तों, अगर आपने दोनों एग्जाम के लिए अप्लाई कर रखा है, आपका F C I A G second manager post के लिए और F C I A G third technical post के लिए, तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कंबो पैक बाई कर सकते हो। कंबो पैक का प्राइस पड़ेगा केवल आपको ट्वेंटी थ्री नाइन नाइन रुपीज़ और इसमें हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं complete notes as per syllabus, question bank, full length test series, YouTube classes, class notes, old papers और इंटरव्यू गाइडेंस। अगर आपको ये कोर्स बाय करना है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे agriculture GK ऐप की लिंक मिल जाएगी और हमारी वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, वहां से आप इस कोर्स को इनरोल कर सकते हैं। अगर कोई क्वेरी होती है या अगर आपको डेमो फाइल देखना है तो डेमो नोट्स के लिए आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। और अगर आपने केवल F C I A G two के लिए अप्लाई किया है तो इसके लिए भी कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है। कोर्स के फीचर यहाँ पर मेंशन है, इनको आप देख सकते हैं। इसका प्राइस पड़ेगा कोर्स का आपका सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़। इसमें आपको सिलेबस के according complete notes, YouTube classes, previous year paper, test series, question bank और फ्री इंटरव्यू गाइडेंस वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा। ये सारे हमारे श्योर सिलेक्शन बैच है जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं, वो आपको अफोर्डेबल प्राइस पे क्वालिटी कंटेंट दिया जा रहा है। आपके सिलेक्शन के लिए आपको सब कुछ दिया जाएगा जिससे आपका सिलेक्शन हो सके और आप अच्छे से अच्छा स्कोर कर सके एग्जाम में। ऐसे ही आपका F C I A G third का कोर्स है, ये कोर्स भी agriculture GK ऐप पे आपको मिल जाएगा। लास्ट टाइम जो वैकेंसीज आई हुई थी F C I A G M की, उसमें हमारे इंस्टीट्यूट से all over India maximum selection हुए थे। तो आप भी अपने सिलेक्शन को इंश्योर करने के लिए और क्वालिटी कंटेंट को बाई करने के लिए, अफोर्डेबल प्राइस की कोचिंग के लिए agriculture GK प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं। हमारे प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स बाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए और आपके जो इंस्टाग्राम अकाउंट है उसको ज्वाइन करिए आप। इसके अलावा हमारा ऐप इंस्टॉल करिए, ऐप पे आपको अफोर्डेबल प्राइस पे कोर्सेज मिल जाएंगे। और इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, God bless you all.